हेलो दोस्तों स्वाधत आपका अपके अपने चैनल में आज मैं आपको कुड़ती पे बाजू अटेच करना बताऊंगी कुड़ती को मैंने सिल लिया है और यहां पे गोड़ाई में बाजू अटेच करना बताऊंगी यह कुड़्टी हो मैंने सिलके तयार कर लिया है, यह वाजू है, वाजू भी नीचे से फोल्ड करके तयार कर लिये, सीधा वाजू का, यह उल्टा वाजू है, यह वाजू है, अब हम कुड़्टी को लेंगे, यह कुड़्टी है, यहां से लेके यहां तक इसको पनाप लेंगे ऐसे पगड़के यू और यू इसको ऐसे पनाप लेंगे कितना आया है यह आया है पोने आठ इंच पोने आठ इंच बाजू को डबल करके ऐसे डबल कर लिया है बाजू को और यहां से यह बीच से बाजू के और यहां तक ऐसे तिर्चे में यू नाप लेंगे यह है पोने आठ इंच पोने आठ इंच पे एक नीशान लगा लेंगे और यह अपनी बाजू की जितनी मोरी की गोडाई है उतना हम निशान लगा लेंगी, मेरी वाज्जु की मोरी है 11 इंच, तो उसका हम 5 इंच में निशान लगा लेंगी, मैं निशान यहां लगा रही हूं, यह आगे से कटवाडी वाज्जु है, इसलिए यहां पर नहीं लगा रही, इन दोनों निशानों को मिला देंगे यह निशान लगा लिये हैं अब इस निशान के उपर इसलाई चला लेंगे एक शिलाई और चला लेंगे इसके साथ साथ एक पैर का मार जन करेंगे चलाई लगा लिये हैं एक्स्ट्रा जो कपड़ा है उसको थोड़ा सा काट देंगे अब आज जो को सिधी कर लेते हैं वाजू को सिधा कर लिया है अब कुड़ते कर लेंगे यह कुड़ता है कुड़ता उल्टा होगा और वाजू सिधी यह फ्रंट है यह आगे की जो हमने गोडाई दे रखी है यह फ्रंट आर्मोल है यह बैक है ऐसे वाजू में होगा यह फ्रंट वाला यह बैक है फ्रंट बैक वाड़ा फ्रंट के साथ बैक वाड़ा बैक के साथ बाजू को इस ओल से इसके अंदर डाल देंगे कि जोक से निशान लगा देते हूं यह अपनी जो शिलाई है बाजू जो शिली हमने यह वाड़ी शिलाई यह वाड़ी यह बीचवाड़ी शिलाई और यह कुड़ते की बीचवाड़ी शिलाई है इन दोनों शिलाई एक दूसरे को पर ऐसे रखके यह मिला लिया है यह जो वीचवाड़ी शिलाई आगी इसमें सूई अंदर रखेंगे और पैर को उठाके यह जो निशान पैर को उठाने के बाद यह जो बाजू का कपड़ा है निच्चे जो एक्स्ट्रा इसको ऐसे अंदर की तरफ यह गुमा देंगे और यह उपर वाड़ा है इसको भी यूँ करके यूँ गुमा देंगे आप इसके उपर के पुलाई चला लिए ऐसे पूरी गुडाई में बाजू को सिल देंगे यह अपनी जो कंदा है यहां पर कंदा पटी रखके इसको भी शिल देंगे यह एक शिलाई में बिल्कुल शिलके परफेक्ट आती है नहीं कोई कपड़ा ज्यादा रहता नहीं कम रहता दोनों कपड़े बराबर हैं इस पर एक शिलाई और लगा लेक्ति हूं बाजू को अटेच कर दिया है कंदे के साथ अब इसको सीधा कर लेक्ति है कि बिल्कुल फिनिसिंग के साथ सिलके तैयार है कहीं कोई जोल नहीं है अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताए वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्याद्याद्या झाल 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 झाल